गिवन प्रॉब्लम में x एक कनेक्टेड सबसेट हो, सबसेट है रियल नंबर का, और x में जो है सिर्फ और सिर्फ इरेशनल है, तब हमें बतानी है कि x की कार्डिनलिटी क्या होगी। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अगर कोई भी कनेक्टेड सबसेट है आर में, अगर कोई भी कनेक्टेड सबसेट है आर में, तो आर के जो कनेक्टेड सबसेट होते हैं वो क्या तो इंटरवल्स होंगे, एक केस है क्या तो वो इंटरवल्स होंगे या फिर सिंगलटन सेट होगा, जैसे कि ए। कोई भी आर का कनेक्टेड सेट, आर का कनेक्टेड सेट होगा तो क्या तो इंटरवल होगा या सिंगलटन होगा। अब देखिए इंटरवल जो होते हैं उसमें रेशनल और इरेशनल दोनों होते हैं, लेकिन यहाँ पर कहा है if every element of X is irrational, अगर हर एक एलिमेंट इरेशनल है लेकिन इंटरवल में रेशनल और इरेशनल दोनों होते हैं, तो हम यहाँ से क्या पता कर सकते हैं, यहाँ से हमें ये पता चलता है कि जो वो कनेक्टेड सबसेट है आर का वो इंटरवल तो नहीं है। अगर वो इंटरवल नहीं है तो सिंगलटन है, और सिंगलटन सेट की कार्डिनलिटी कितनी होती है, वन। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा।